नमस्कार दोस्तों, चैनल पर एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। अगर आप भी ट्रेन से ज़्यादा सफ़र करते होंगे और आपका टिकट वेटिंग में है तो आप इंतज़ार करते होंगे कि आखिर में चार्ट प्रिपेयर कब होगा, क्योंकि दोस्तों जब तक टिकट कंफर्म नहीं होता है यात्रा करने में मज़ा नहीं आता है, सफ़र करने में मज़ा नहीं आता है। ट्रेन में वैसे भी काफ़ी भीड़ होती है और वेटिंग लिस्ट के साथ, वेटिंग टिकट के साथ यात्रा करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। इसी वजह से जितने भी जो यात्रा करने वाले लोग हैं जिनका वेटिंग में है या आरएसी में है, वो लोग चार्ट का ज़्यादा इंतज़ार करते हैं कि आखिर में IRCTC की तरफ से चार्ट प्रिपेयर कब होगा। बाकी जिनका टिकट कंफर्म है उनको कोई भी मतलब नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी उनका सीट कंफर्म है, वो अपनी सीट पर जाकर बैठ जाएंगे और अच्छे से अपनी यात्रा कर लेंगे। लेकिन जिनका वेटिंग में है, जिनका आरएसी में है, वो इंतज़ार करते हैं कि आखिर में IRCTC की तरफ से चार्ट प्रिपेयर कब होगा और जब चार्ट प्रिपेयर हो जाएगा तभी पता चल पाएगा कि जो आरएसी है कंफर्म हुआ या नहीं हुआ है, जो वेटिंग टिकट है वो कंफर्म हुआ या नहीं हुआ। ऐसे में दोस्तों IRCTC की तरफ से दो प्रकार से चार्ट प्रिपेयर किया जाता है। कुछ ट्रेनों का चार्ट प्रिपेयर जो ट्रेन की टाइमिंग है उससे चार घंटे पहले कर दिया जाता है। वहीं पे कुछ ऐसी ट्रेनें हैं जिनका चार्ट प्रिपरेशन एक दिन पहले हो जाता है। ऐसे में दोस्तों आपको बता दें कि सभी ट्रेनों का चार्ट अलग-अलग समय पर तैयार किया जाता है। ऐसे में दोस्तों आपको ये भी बता दें कि जिस भी ट्रेन से आपको सफ़र करना है, यात्रा करना है, उस ट्रेन का जहाँ-जहाँ भी स्टॉपेज है, जिस जिस स्टेशन पे स्टॉपेज है, उस उस स्टेशन पे उसकी चार्ट तैयार करने का समय अलग होगा। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं कि वो कौन सी ट्रेन है जिनका चार घंटे पहले चार्ट तैयार किया जाता है। तो देखिए जो IRCTC का जो नियम है उसमें भी ये दर्शाया गया है, आप गूगल पे जाके भी सर्च कर सकते हैं कि जिस भी ट्रेन की टाइमिंग आपके स्टेशन पर सुबह दस बजे से लेकर रात को बारह बजे तक होगा, वो सभी train ka chart चार घंटे पहले तैयार कर दिया जाता है। दोस्तों अब बात करते हैं कि वो कौन सी ट्रेनें हैं जिनका चार्ट एक दिन पहले तैयार कर दिया जाता है। तो यहाँ पे आप ध्यान से समझिए, जिस भी ट्रेन की टाइमिंग आपके स्टेशन पर रात को बारह बजे के बाद और सुबह दस बजे से पहले है, उन सभी train ka chart एक दिन पहले तैयार कर दिया जाता है। मतलब एक दिन पहले शाम को आठ बजे से लेकर नौ बजे के बीच में चार्ट तैयार कर दिया जाता है कि आपका जो टिकट है, जो वेटिंग टिकट है या आरएसी है, कंफर्म हुआ है या नहीं हुआ है, आगे आपको यात्रा करना है या टिकट कैंसिल करना है, वो आप कर सकते हैं। ऐसा दोस्तों इसलिए किया जाता है ताकि यात्रियों को परेशानी न हो, स्टेशन पर आने के बाद उनको घर वापस न जाना पड़े, क्योंकि अगर उनका टिकट कंफर्म नहीं होगा और उनको रात के समय पता चलेगा और ट्रेन में भीड़ ज़्यादा होगी तो वो घर वापस जाएंगे, सफ़र नहीं करेंगे, यात्रा नहीं करेंगे और यात्रियों को इससे परेशानी होगा। IRCTC की तरफ से इसीलिए ऐसी ट्रेनों का जो रात को 12 बजे के बाद और सुबह 10 बजे से पहले उनकी टाइमिंग है, तो उनका जो चार्ट तैयार किया जाता है एक दिन पहले ही कर दिया जाता है। I hope दोस्तों कि आप लोगों को अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि train ka chart कब तैयार किया जाता है। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.